नमस्कार दोस्तों, wave gs study center में स्वागत है। आज हम लोग जो है सो कैथी भाषा का सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जानने जा रहे हैं, यानी दस्तावेज और खतियान में लिखे हुए कैथी लिपि में जो भी चीज़ है, जो शब्द है, कठिन शब्द जो पढ़ने में अस्पष्ट होता है, इसके बारे में जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि पूरे दस्तावेज में कौन-कौन सा शब्द हमेशा आता है, यानी सभी दस्तावेज में जो 1905, 1920, 1930, 1940 या फिर 2022, 2020, 2018 जो भी इस समय में लिखा है वो शब्द बार बार रिपीट होते हैं। बस यही अंतर होता है कि उस समय में फारसी, कैथी, मगही सब में लिखे जाते थे, अभी जो है सो हिंदी में लिखे जाते हैं। बस इसी चीज़ की जानकारी लेनी है और इस जानकारी को लेने के बाद आप कैथी लिपि में लिखना पढ़ना भली भांति आप सीख जाइएगा। और यह वीडियो आज इतना इम्पोर्टेंट होने वाला है कि इसको ध्यान से शुरू से अंत तक देखिएगा, कहीं स्किप नहीं कीजिएगा। अगर स्किप कीजिएगा तो इसमें आपको सीखने में दिक्कत होगी, क्योंकि एक शब्द को सौ समय कई प्रकारों में लिखा गया है। तो हम सारे छोटे छोटे कॉमन चीज़ों को इसमें हम बताते चलेंगे और वीडियो को देरी नहीं करते हुए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज जो वीडियो का पूरा विषय है उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो आज क्या है कि देख लीजिए, कैथी लिपि में दस्तावेज में लिखे जाने वाले शब्द और कुछ मुश्किल शब्द यानी डिफिकल्ट वर्ड जो है इसके बारे में जानेंगे। कैथी लिपि में दस्तावेज या खतियान को पढ़ना ये कैसे करना है सो भी देखना है। कैथी लिपि की शुरुआती शब्दों को सीखना है कि कैसे हम लोग कैथी लिपि की शुरुआती शब्द को लिखेंगे, इसके बारे में जानना है। उसके बाद दस्तावेज खतियान में लिखे कैथी लिपि के सभी शब्द जो सभी दस्तावेज में रहते हैं उसके बारे में जानना है। और दस्तावेज में तकसीम जायदाद और चौहद्दी को लिखना पढ़ना सीखना है। और यह चौहद्दी और तकसीम जायदाद ये वो चीज़ है जो पूरे दस्तावेज में आप नहीं ढंग से पढ़ पाइएगा, लेकिन अमीन को इतनी सी एरिया को पढ़ना होगा, क्योंकि जब वह किसी ज़मीन की पैमाइश या नापने जाएगा तो उसको उस खेत के ख्याता खेसरा नंबर से जो रकबा लिखा होगा उस रकबा को नहीं जानेगा, उसके उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम को नहीं जानेगा, तो वो खेत की मापी नहीं कर सकता। तो इस चीज़ के बारे में हम लोग जानेंगे और चलते हैं फिर अपने और अगले वीडियो में इसके शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग जो है सो कैथी लिपि की जो लिखने की शुरुआत है वो कैसे करेंगे, तो देखिए शुरुआत तो हम करेंगे दूसरे तरीके से, क्योंकि हमको सिखाना है और आपको सीखना है। तो हम करते हैं शुरू यहाँ से। देखिए हम लिखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, उसके बाद सात, उसके बाद आठ, उसके बाद नौ, उसके बाद दस। तो इसको ऐसे लिखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस। इसको हम कैथी में कैसे लिखेंगे? तो हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ए कैसे लिखना है। तो ए आ क एक या फिर एक एक या फिर एक एक हो गया, ये एक हो गया। दो लिखना है तो दो हो गया। तीन लिखना है तो तीन ऐसे लिखा जाता है। चार लिखना है तो चार ऐसे लिखा जाएगा। पाँच लिखना है तो पाँच जो है सो ऐसे लिखा जाएगा। छः लिखना है तो छः ऐसे का ऐसे ही लिखा जाएगा। सात लिखना है तो सात आप ऐसे भी कर सकते हैं या फिर सात को जो है ऐसे क क ऐसे लिखता है सात। उसके बाद हमको आठ लिखना है तो आठ को हम ऐसे लिखेंगे, ये आठ हो गया। नौ को लिखेंगे, नौ कर देंगे और ऐसे कर देंगे। और दस लिखना है तो दस ऐसे या फिर दस ऐसे। तो ये आपको हो गया फर्स्ट लर्निंग कैथी भाषा में सीखने का। अब इसको देख लीजिए सही ढंग से, इसके बाद हम आगे और बताते हैं इसमें कैसे लिखा जाता है। तो चलिए कैथी भाषा में इसको देखते हैं। देखिए ग्यारह, बारह, ऐसे भी लिखता है। तो यह भी और यह भी दोनों लिखाता है दोनों जगह पर। ये बहुत पहले लिखाता था, ये बाद में लिखाता था। इसको जो है सो ऐसे जो है बारह, इसको भी ऐसे देख लेंगे या फिर ऐसे भी कर सकता था, ऐसे भी कहीं कहीं पर आप देखिएगा तो इस तरह बारह ऐसे लिखाता, पूरा में लिखता। तेरह लिखना है तो तेरह को ऐसे कीजिए, ठीक है, या फिर तेरह। उसके बाद चौदह लिखना है तो ठीक है, उसके बाद पंद्रह देखना है, ठीक है, पंद्रह, उसके बाद सोलह देखना है, उसके बाद सत्रह देखना है, सत्रह, ठीक है, या फिर सत्रह को ऐसे भी लिख सकते हैं। सत्रह हम देख लीजिए, ह इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह आ गया, तो सत्रह में जो है सो ये भी आता है, ये भी आता है, मतलब इसको देख लीजिएगा, इसको देख लीजिएगा, इसको देख लीजिएगा, इसको देख लीजिएगा। ह का जो है सो कई रूप है, हम आगे हम बता रहे हैं। तीसरा एक आता है, सत्रह को त्र नहीं आता था उसमें, इसलिए त र करता था पहले, ये त र हो गया। तो इस तरह आपको देखना, इस तरह लिखा हुआ मिलेगा। अब आगे हम लोग चलते हैं, जो पूरे दस्तावेज में जो शब्द आते हैं उस शब्द को कैसे लिखा जाता है सो देखते चलेंगे। और वह सबसे बहुत महत्वपूर्ण पार्ट्स है, क्योंकि किसी भी चीज़ को पढ़ने के लिए जानना है कि पूरे दस्तावेज में लिखा था क्या चीज़ है। तो चलिए लिखा हुआ चीज़ को देखते हैं। ई जो है सो तीन के तरह रहता, उ इस तरह, इस तरह और इस तरह, ये तीन तरीके से रहता है। क इस तरह, इस तरह और इस तरह, तरह के तरह भी रहता है। ख का ये दो रूप है, च का ये रूप है, छ का ये रूप है, ज का ये रूप है, झ का ये रूप है, तो ट का ये रूप है, ट ऐसे हो गया, द ऐसे हो गया, ध ऐसे हो गया। प का इस प्रकार है, फ छ की तरह लिखता है, य जो है सो र की तरह लिखता है। सड़क में जैसे सड़क लिखते हैं तो ये है, तो इस तरह इसको जो है देख लेना, उ और य को, र को इस तरह इसको देख लेना। ये पूरा हो जाएगा तो मतलब आधा आ जाएगा तो उ, नीचे रह जाएगा तो र हो जाएगा, और पूरे में आ जाएगा तो पूरा आ जाएगा, मतलब ये आधा से पूरा हो जाएगा और नीचे आ जाएगा तो पूरा हो जाएगा। सौ को देख लीजिए दो प्रकार से, ह ई हर्षिकार है, ये र की तरह है। जी का दो तरीके है, ल को भी देख लीजिए इस तरह है, दू। तो ये शब्द जो आपको दिए हुए हैं, ही सी चू रे टी छी दी पू पुर सा ठा जू, ये सब शब्द जो हैं आपको बहुत सारे डिफिकल्ट वर्ड मिलेंगे। इस तरह को आपको बार बार देख करके प्रैक्टिस करना। बाद बाकी दूसरा शब्द क्या है, जैसे कि टे हुआ तो इस तरह हो गया, अ को इस तरह भी लिखा लिख देता है कभी कभी, रू में इस तरह है, चौ में इस तरह लिखा था। और देखिए ये तीनों शब्द जो है इसको देखिएगा, इस तरह रहेगा तो रू रुपया हो जाएगा, उस तरह हो जाएगा, ये एकड़ में आ जाएगा। तो ये तीनों इसको देख लेना। और ये चीज़ बहुत सारा डिफ़िकल्ट वर्ड है, क्योंकि कैथी जो है 1930 के पहले कुछ और लिखता था, उसके बाद कुछ और। तो यह कैथी लिपि आप एक बार ओ आर लिख करके समझ जाइएगा, लेकिन कैथी लिपि में लिखे हुए विभिन्न जो अमीन थे, जो रजिस्ट्रार थे, जो लिखे थे, उनकी भाषाओं को पकड़ना है। ये ये लिखना आप तो ओ आ से सीख जाइएगा, लेकिन उनकी भाषाओं को कैसे पकड़िएगा, किस तरह लिखते थे, किन्हीं का हैंडराइटिंग खराब था, किन्हीं का जो है सो लिखने के लिए लिख देते थे कुछ और, तो जो लिखते थे उसकी भाषाओं को पकड़ने का ये रूप है। सीखने के लिए तो आप तुरंत सीख जाते हैं, तो ये है। उसके बाद हम देखते हैं कि दस्तावेज में क्या-क्या लिखा जाता है। अभी का दस्तावेज पढ़िएगा वो भी वही चीज़ लिखा जाता था और उस समय के दस्तावेज में वही चीज़ लिखा जाता था। फ़र्क यही है कि वर्तमान में अभी जो है सो हिंदी लिपि में चल रहा और उस समय में जो है सो कैथी लिपि, फारसी लिपि, मगही लिपि, इस लिपि में लिखा जाता था। इसके बाद जो है पूरे भारत में कौन कौन सी लिपि में लिखा जाता है, इसके बारे में भी आगे हम बताएंगे। चलिए, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इतना मेहनत से हम बना रहे हैं वीडियो, और आपको एक लाइक और सब्सक्राइब। अब हम लोग दोस्तों देखेंगे दस्तावेज में लिखे जाने वाले जो शब्द हैं, जैसे कि नाम लिखाता है, जाति लिखाता है, पेशर लिखाता है या पेशरान लिखाता है, पेशा, कस्तकारी, वो, साकिनान, साकिन, मौजा, परगना, सरैसा, थाना, सब डिवीजन, सब रजिस्ट्री, इलाके, जिला, दरभंगा, खाता, खेसरा, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम। ये जब आप दस्तावेज पढ़िएगा तो यह शब्द जो हिंदी में लिख दिए हैं वह कैथी भाषा में लिखल रहेगा। जैसे कि नाम पलटन राउत, प्रेसर बच्चन राउत, जाति कृषि यादव के सब डिवीजन यहाँ, मौजे यहाँ के निवासी, जिला दरभंगा के हैं, तो इस तरह लिखा रहता है। तो वो इस तरह हम इसलिए लिख दिए हैं कि आपको पहचानने में दिक्कत नहीं होगी। और यह चीज़ जो है सो उस समय भी लिखाता था हिंदी का, और अभी भी यही चीज़ लिखाता है। खाता, खेसरा, उसका उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, ये लिखाता है। इसके बाद और जो शब्द है उसको हम बता देते हैं, उसके बाद हम लिखना भी और सिखा। वाला को इस तरह लिखा जाता है, कब्जा को इस तरह, मुस्तकिल को इस तरह, एराजी को इस तरह, चौहदी को इस तरह। ये एराजी मुस्तकिल जो है पीछे का जो जहाँ पर चौहदी लिखा जाता है उस जगह का है, इस तरह देख लीजिएगा। पैसा को इस तरह लिखा जाता है, जहाँ पर तकसीम जायदाद और तकसीम कब्जा होता है। रुपया को इस तरह लिखा जाता है, निज को इस तरह, नदी को इस तरह, सड़क को इस तरह, कट्ठा को इस तरह, जैसे कि एक कट्ठा, दो कट्ठा, तीन कट्ठा जो होता है उस तरह। उसके बाद इधर देखिए जाति में कुछ हमने जो लिखा है, जो जाति हम लोग को मिला इसके बारे में, जैसे कि राउत है, उसके बाद ठाकुर है, ठाकुर मिस्त्र इतना लिखा मिला, यादव का है, उसके बाद लोहार का है, उसके बाद गोप का है, शाह का है, झा का है, झाझा दो तरीके से है, ओझा का है, उसके बाद यादव का है, राम का है, उसके बाद चौधरी का। तो इस तरह जो आपको जो है सो।
दस्तावेज में पूरा लिखा हुआ मिलेगा। तो इसको आपको सही ढंग से देखना है, सीखना है, प्रैक्टिस करना है। इसके बाद जो है सो थोड़ा सा लिखना हम पीछे बता भी दिए हैं, और अभी जो डिफ़िकल्ट वर्ड होता है दस्तावेज वो भी बता दिए हैं, जो लिखा जाता है वो भी बता दिए हैं। अब जो है इसके बाद दो वीडियो और आएगा, थोड़ा सा डिले लगेगा, उसके बाद उसमें पूरा और पूर्ण रूप में लिखना आप सीख जाइएगा। इससे आप पढ़ना सीख जाइएगा, लिखना भी सीख जाइएगा, पढ़ना भी दोनों सीख जाइएगा। लेकिन उससे जो दो वीडियो आएगा उससे आप लिख सकते हैं, किसी भी हिंदी के कहानी को अपने से कैथी भाषा में ट्रांसलेट करके लिख भी सकते हैं। तो इस तरह की आपकी कैपेसिटी बना देंगे और आपको इतना स्ट्रॉन्ग कर देंगे। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और अगले वीडियो के लिए तब तक बने रहिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।